हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं सभी? आशा करता हूँ सभी बढ़िया होंगे। आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ राजस्थान का एकीकरण का वीडियो। तो चलो दोस्तों, वीडियो की शुरुआत करते हैं। पहला पॉइंट है, एकीकरण की प्रक्रिया में आठ वर्ष सात माह चौदह दिन लगे थे। तो क्वेश्चन क्या आता है कि राजस्थान का एकीकरण कितने समय में हुआ था? तो आठ वर्ष सात माह चौदह दिन। अगला पॉइंट है, स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस की धारा आठ के अनुसार अंग्रेजों द्वारा यह कानून पारित किया गया था कि भारतीय रियासतें अब स्वतंत्र है और कहीं भी मिलने के लिए स्वतंत्र हैं। तो कौन से दो देश बने थे जिन्हें मिलने के लिए स्वतंत्र थी? तो भारत और पाकिस्तान। अतः बिखरती हुई रियासतों को एक करने हेतु पाँच जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को रियासती सचिवालय का गठन किया गया था। तो रियासती विभाग का गठन कब किया गया था? पाँच जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को। अगला पॉइंट है, जो रियासती विभाग का गठन किया गया था उसका अध्यक्ष किसे बनाया गया था? सरदार वल्लभ भाई पटेल को। और सचिव किसे बनाया गया था? वीपी मेनन को। नोट, वीपी मेनन लॉर्ड बेंटन के अंतिम संवैधानिक सलाहकार भी थे। तो क्वेश्चन ये आता है कि लॉर्ड माउंटबेटन का अंतिम संवैधानिक सलाहकार कौन था? तो वीपी मेनन। अगला पॉइंट है, एकीकरण के समय भारत में कितनी रियासतें थी? तो पाँच सौ पैंसठ रियासतें थी टोटल। और राजस्थान में कितनी रियासतें थी? उन्नीस रियासतें थी। सोलह राजपूत रियासतें थी, जिनमें दो जाट रियासतें थी, भरतपुर और धौलपुर, एक मुस्लिम रियासत थी टोंक। टोटल उन्नीस रियासतें थी। केंद्र शासित प्रदेश था एक अजमेर मेरवाड़ा और तीन ठिकाने थे। कौन कौन से ठिकाने थे राजस्थान के एकीकरण के समय? पहला ठिकाना था लावा, जो टोंक में था, इसका शासक था बस प्रदीप। एकीकरण के चौथे चरण में इसका विलय जयपुर में हुआ था और सबसे छोटा ठिकाना था लावा। दूसरा ठिकाना था कुशलगढ़, जो किस रियासत में था? बांसवाड़ा रियासत में था। इसका शासक था हरेंद्र सिंह और जो सबसे बड़ा ठिकाना था। और अंतिम ठिकाना था तीसरा नीमराना अलवर और इसका शासक था राजेंद्र सिंह। एकीकरण के विलय प्रपत्र पर सबसे पहले हस्ताक्षर किए थे बीकानेर के सादुल सिंह ने। कब किए थे? सात अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को। एकीकरण के विलय पत्र पर सबसे अंतिम हस्ताक्षर किसने किए थे? धौलपुर के शासक उदयभान सिंह ने। और कब किए थे? चौदह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को। इसे अगले दिन पंद्रह अगस्त को भारत आज़ाद हो गया था। अगला पॉइंट है, सबसे प्राचीन रियासत कौन सी है राजस्थान की? तो मेवाड़ रियासत। मेवाड़ की स्थापना कब हुई थी? पाँच सौ पैंसठ ईस्वी में गुहिलों ने की थी। एकीकरण के समय सबसे नवीन रियासत और अंग्रेजों द्वारा स्थापित रियासत कौन सी थी? झालावाड़ रियासत। तो क्वेश्चन ये आ सकता है कि राजस्थान में अंग्रेजों द्वारा स्थापित एकमात्र रियासत कौन सी थी? झालावाड़। इसका शासक था मदन सिंह। झालावाड़ रियासत को कोटा से अलग कर कर अठारह सौ अड़तीस में बनाया गया था। किस रियासत से अलग हुई थी? कोटा से। एकीकरण के समय क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ी रियासत कौन सी थी? मारवाड़। और सबसे छोटी रियासत कौन सी थी? शाहपुरा भीलवाड़ा। जनसंख्या की दृष्टि से राजस्थान की सबसे बड़ी रियासत कौन सी थी? जयपुर। और जनसंख्या की दृष्टि और क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटी रियासत कौन सी थी? शाहपुरा भीलवाड़ा में थी। सर्वप्रथम शिक्षा पर प्रतिबंध लगाने वाली रियासत कौन सी थी? डूंगरपुर थी, जिसने आज़ादी से जस्ट पहले उन्नीस सौ सैंतालीस में ही रोक लगाई थी।
देश का पहला आदिवासी पूर्ण साक्षर जिला कौन सा बना है? डूंगरपुर। वह रियासत जिसने भारत का पहला स्वाधीनता दिवस नहीं मनाया था, वो कौन सी रियासत थी? अलवर। अलवर रियासत का संबंध महात्मा गांधी की हत्या से भी जुड़ा है। अलवर के शासक तेज सिंह को दिल्ली के किले में नजरबंद किया गया था। वह रियासतें जो भारत आंदोलन छोड़ो आंदोलन में भाग नहीं लिया था, वह कौन सी थी? जयपुर और जैसलमेर। दो रियासतों ने भाग नहीं लिया था। यह एकीकरण के समय सबसे पिछड़ी रियासत जैसलमेर थी। राजस्थान का अंडमान किस रियासत को कहा जाता है? तो जैसलमेर को कहा जाता है। सर्वप्रथम रेल या पोस्ट कार्ड जारी करने वाली रियासत कौन सी थी? जयपुर। और कब किया था? 1904 में। सर्वप्रथम वन अधिनियम पारित करने वाली रियासत कौन सी थी? अलवर। और कब पारित किया गया? 1935 में। सर्वप्रथम शिकार अधिनियम पारित करने वाली रियासत थी टोंक। और कब पारित किया था? 1901 ईस्वी में। वन्य जीव की सुरक्षा हेतु कानून बनाने वाली प्रथम रियासत कौन सी थी? जोधपुर। और कब बनाया था? 1910 ईस्वी में। अंग्रेजों द्वारा तीन रियासतों को तोप रखने का भारत में अधिकार था और वो तीन रियासतें कौन कौन सी थी? पटियाला, कश्मीर और बीकानेर। सैल्यूट रियासतें वे रियासतें जिनको तोप रख चलाने का जो अधिकार होता था ना, वे रियासतें सैल्यूट रियासत कहलाती थी। और नॉन सैल्यूट रियासत वे रियासतें या ठिकाने थे जिनको तोप चलाने का अधिकार नहीं होता था। अपवाद शाहपुरा और किशनगढ़ दो ऐसी रियासतें जो रियासत होते हुए भी तोप चलाने का अधिकार नहीं था, बाकी सभी रियासतों को अधिकार था। एकीकरण के समय भारत को तीन श्रेणियों में बांटा गया था। कौन कौन सी? ए, बी और सी। ए का जो है वो प्रमुख होता था गवर्नर, बी का प्रमुख होता था राज प्रमुख और सी का प्रमुख होता था चीफ कमिश्नर। जो ए रियासत, ए टाइप की जो रियासत होती थी उसके अंदर शामिल थी मुंबई, बिहार और मद्रास। बी के अंतर्गत शामिल थी राजस्थान और मध्य भारत और सी के अंतर्गत शामिल थे केंद्र शासित प्रदेश अजमेर, मेरवाड़ा। सातवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छप्पन द्वारा इन श्रेणियों को हटाकर राज्यपाल का पद सृजित किया गया और राजस्थान के प्रथम राज्यपाल कौन बने? गुरमुख निहाल सिंह। जिन रियासतों की जनसंख्या दस लाख से अधिक और सालाना एक करोड़ से अधिक थी, वे रियासतें मिलने हेतु स्वतंत्र थी। उपरोक्त शर्तों को लागू करने वाली राजस्थान की कितनी रियासतें थी? चार। कौन कौन सी? जयपुर, जोधपुर, बीकानेर और उदयपुर। यानी इनकी जो आय है सालाना वो एक करोड़ से ऊपर थी और जनसंख्या भी दस लाख से ऊपर थी। अजमेर मेरवाड़ा की अलग से विधानसभा थी, जिसमें विधानसभा की सीट कितनी थी? तीस। इसे धारा सभा के नाम से जाना जाता था। तो क्वेश्चन ये ऐसा आ सकता है कि जो अजमेर मेरवाड़ा था उसकी विधानसभा को किस नाम से जाना जाता था? धारा सभा के नाम से जाना जाता था। अजमेर मेरवाड़ा का मुख्यमंत्री कौन था? हरिभाऊ उपाध्याय, जिन्हें क्या कहा जाता था? उपनाम था दा साहब।
एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को राज्य पुनर्गठन अधिनियम के द्वारा अजमेर मेरवाड़ा का राजस्थान में विलय कर लिया गया और राजस्थान विधानसभा की जो सीट थी वो 160 प्लस तीन अजमेर में तीस अजमेर मेरवाड़ी मिल गई और टोटल सीट होगी एक सौ नब्बे। छठी विधानसभा को उन्नीस सौ अठहत्तर में राजस्थान विधानसभा में दस सीटें और बढ़ा दी गई और टोटल वर्तमान में कितनी सीट है? दो सौ सीट। एकीकरण के विलय प्रपत्र पर हस्ताक्षर करते समय जोधपुर शासक हनुमंत सिंह ने सचिव वीपी मेनन की कनपट्टी पर बंदूक तान दी थी। तो क्वेश्चन ऐसा आ सकता है कि एकीकरण के समय किस शासक या फिर किस रियासत के शासक ने रियासती विभाग के सचिव वीपी मेनन की कनपट्टी पर बंदूक तानी थी? तो मारवाड़ रियासत के हनुमंत सिंह ने तानी थी। नोट, जोधपुर एवं टोंक रियासतें जो है वो पाकिस्तान में मिलना चाहती थी। तो क्वेश्चन ऐसा आ सकता है कि राजस्थान की कौन सी रियासतें हैं जो पाकिस्तान में मिलना चाहती थी? तो जोधपुर और टोंक। जबकि भाषाई समानता के आधार पर अलवर, भरतपुर, धौलपुर उत्तर प्रदेश में मिलना चाहती थी। इसमें ऐसे क्वेश्चन आ सकता है कि कौन सी रियासत उत्तर प्रदेश में मिलना चाहती थी एकीकरण के समय? तो भरतपुर, धौलपुर, अलवर रियासत। उपयुक्त रियासतों की जांच हेतु कौन सी कमेटी का गठन किया गया था? एस एम जैन कमेटी का। जबकि डूंगरपुर रियासत जो है वो स्वतंत्र रहना चाहती थी। एकीकरण के विलय प्रपत्र पर हस्ताक्षर करते समय बांसवाड़ा के शासक चंद्रवीर सिंह ने कहा, मैं अपने डेथ वारंट पर हस्ताक्षर कर रहा हूँ। तो क्वेश्चन ऐसा आ सकता है कि एकीकरण के समय किस शासक ने कहा था कि मैं अपने डेथ वारंट पर हस्ताक्षर कर रहा हूँ? तो बांसवाड़ा के चंद्रवीर सिंह ने। एकीकरण में आठ वर्ष सात माह और चौदह दिन का कुल समय लगा था। और राजस्थान का एकीकरण कितने चरणों में पूर्ण हुआ था? तो सात चरणों में पूर्ण हुआ था। राजस्थान के एकीकरण की प्रक्रिया आठ मार्च उन्नीस सौ अड़तालीस को शुरू हुई थी, जो एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को पूर्ण हुई थी। और इन दोनों जो डेट है इनके बीच में कुल समय कितना लगा? आठ वर्ष सात माह चौदह दिन। जो एकीकरण है उनके चरणों को याद रखने की ट्रिक है, मापू सब शराब है। तो माँ का मतलब हो गया मत्स्य संघ, फिर हो गया पू का मतलब पूर्वी राजस्थान, स का हो गया संयुक्त राजस्थान, व का हो गया वृहत राजस्थान और शराब है का मतलब संयुक्त वृहत राजस्थान। राजस्थान वर्तमान राजस्थान संघ है। प्रधानमंत्री। और जो सात एकीकरण हुए थे, चरण हुए थे, उनमें जो पहले जो चार चरण हुए थे उनमें प्रधानमंत्री नियुक्त किया गया था। उनकी ट्रिक है, प्रधानमंत्री की ट्रिक है पीएम शोभा गोकुल के मणियों व तीन हीरो जैसी। इसमें शोभा का अर्थ हो गया शोभाराम कुमावत, गोकुल का अर्थ हो गया गोकुल लाल असावा, मणि का अर्थ हो गया माणिक्यलाल वर्मा, हीरो का हो गया हीरालाल शास्त्री।
तो जो सबसे पहला एकीकरण का चरण था उसका प्रधानमंत्री था शोभा का शोभाराम कुमावत। दूसरे चरण का प्रधानमंत्री पूर्वी राजस्थान का था गोकुला का गोकुललाल असावा। और तीसरा चरण था संयुक्त राजस्थान, उसका प्रधानमंत्री था मणिकार्थ माणिक्यलाल वर्मा। और जो चौथा चरण था वृहत राजस्थान, उसका प्रधानमंत्री था हीरालाल शास्त्री। और जो राज प्रमुख हुए थे उनकी ट्रिक, सभी रियासतों के जो एकीकरण हुए थे उनमें जो राज प्रमुख हुए थे उनकी ट्रिक है भाभी भूत को मारे। जो पहला चरण था मत्स्य संघ, उसका जो राज प्रमुख है वो था बा का मतलब उदयभान उदयभान सिंह, जो धौलपुर के शासक थे। दूसरा चरण था पूर्वी राजस्थान, उसका राज प्रमुख था बी को मतलब भीम सिंह, जो कोटा के शासक थे। और तीसरा चरण था संयुक्त राजस्थान, जिसका राज प्रमुख था भोपाल सिंह मेवाड़ रियासत का। और चौथा चरण था वृहत राजस्थान, जिसका राज प्रमुख था मान सिंह द्वितीय जयपुर के शासक। जब राजस्थान का पूर्ण एकीकरण हो गया था तो राजस्थान का राज प्रमुख बना था मान सिंह द्वितीय। और उसके बाद के में जब राजस्थान पुनर्गठन अधिनियम बना उन्नीस सौ छप्पन को, तो राज प्रमुख का पद बदलकर राज्यपाल कर दिया गया। और प्रथम राज्यपाल कौन थे? गुरमुख निहाल सिंह। अब जो राजस्थान के सात चरणों का एकीकरण हुआ था उनमें पहले पांच चरणों का उद्घाटन किया गया था। किन के द्वारा किया गया? उनकी ट्रिक है गोड गोड चाचा पटेल। तो गोड गोड में जो पहला गोड है उसका मतलब हो गया गोडगिल, दूसरा गोड उसका मतलब ही हो गया गोडगिल। अर्थात पहले दो चरण थे उनका उद्घाटन गोडगिल ने किया था, मत्स्य संघ और पूर्वी राजस्थान। तीसरा था संयुक्त राजस्थान, जिसका उद्घाटन किया था चाचा, और चाचा हम किसे कहते हैं? पंडित जवाहरलाल नेहरू को। तो तीसरे चरण का उद्घाटन किया पंडित जवाहरलाल नेहरू। और चौथे चरण जो था वृहत राजस्थान तीस मार्च उन्नीस सौ उनचास को, उसका उद्घाटन किया पटेल यानी सरदार वल्लभ भाई पटेल। अब बात करते हैं एकीकरण के चरणों की। पहला चरण है मत्स्य संघ, जो हुआ था 18 मार्च 1948 को। अब मत्स्य संघ की प्रमुख जानकारी बात करते हैं, जिसमें पहला है प्रथम चरण का नाम मत्स्य संघ के एम मुंशी की सिफारिश पर रखा गया। तो यानी जो पहला चरण था एकीकरण का मत्स्य संघ, उसका नाम मत्स्य संघ किस समिति की सिफारिश पर रखा गया? तो के एम मुंशी की सिफारिश पर। मत्स्य संघ में कौन कौन सी रियासतें थी? तो अलवर, भरतपुर, धौलपुर, करौली चार रियासतें थी। मत्स्य संघ में कौन सा ठिकाना था? तो एकमात्र ठिकाना था नीमराना अलवर। मत्स्य संघ की राजधानी किसे बनाया गया था? अलवर को बनाया गया था। मत्स्य संघ का प्रधानमंत्री किसे बनाया गया था? शोभाराम कुमावत को, जो मैंने पहले ट्रिक बताई है ना, उससे याद कर सकते हैं। उप प्रधानमंत्री बनाया गया था जुगल किशोर चतुर्वेदी को, जिसे राजस्थान का दूसरा जवाहरलाल नेहरू कहा जाता है। राज प्रमुख बनाया गया था उदयभान सिंह को, जो धौलपुर के शासक थे। और उप राज प्रमुख बनाया गया था गणेश पाल को, जो करौली के शासक थे। और उद्घाटनकर्ता कौन थे? एन वी गोडगिल। और उद्घाटन कहाँ पर किया गया था? तो लोहागढ़ दुर्ग भरतपुर में किया था। अब बात करते हैं एकीकरण के दूसरे चरण पूर्वी राजस्थान की, जो हुआ था इसके सात दिन बाद 18 मार्च में सात जोड़ देंगे तो हो जाएगा 25 मार्च, 25 मार्च 1948 को।
अब जो राजस्थान के एकीकरण का दूसरा चरण था पूर्वी राजस्थान, इसमें टोटल नौ रियासतें थी, जिनको याद करने की ट्रिक है बाबू साहब पक्की झाड़ू को कुशलतापूर्वक टोंक।
इस ट्रिक में बा का अर्थ है बांसवाड़ा रियासत, बू का अर्थ है बूंदी और प का अर्थ है प्रतापगढ़, की का अर्थ है किशनगढ़, झा से अर्थ है झालावाड़, डू से अर्थ है डूंगरपुर और कै से है किशनगढ़ रियासत आई गया, उसमें कुशलगढ़ है, कुशलता का अर्थ है कुशलगढ़ जो ठिकाना था और टोंक रियासत। तो टोटल जो पूर्वी राजस्थान संघ था उसमें नौ रियासत और एकमात्र ठिकाना था कुशलगढ़ बांसवाड़ा रियासत में। जो राजस्थान के एकीकरण का दूसरा चरण था पूर्वी राजस्थान, इसकी राजधानी थी टोंक। इसका राज प्रमुख बनाया गया था भीम सिंह कोटा के शासक को, उपराज प्रमुख बनाया गया था बहादुर सिंह बूंदी के शासक को, प्रधानमंत्री बनाया गया था गोकुल लाल ओसावा को और उद्घाटनकर्ता कौन था? गाडगिल। उद्घाटन कहाँ पर किया था? तो कोटा दुर्ग में किया था। अब बात करते हैं एकीकरण के तीसरे चरण के बारे में, जो था संयुक्त राजस्थान। संयुक्त राजस्थान का गठन कब किया गया था? 18 अप्रैल 1948 को, यानी जो एकीकरण का पहला चरण था 18 मार्च 1948 को मत्स्य संघ, उसके जस्ट एक महीने के बाद 18 अप्रैल 1948 को संयुक्त राजस्थान का गठन किया गया था। संयुक्त राजस्थान में क्या किया गया था कि जो पूर्वी राजस्थान संघ था उसमें उदयपुर रियासत को और जोड़ दिया गया और जो बना उसे संयुक्त राजस्थान नाम दे दिया गया। तो यानी इसमें टोटल कितनी रियासतें हो गई? तो नौ रियासतें पूर्वी राजस्थान संघ वाली हो गई और एक उदयपुर हो गई, तो टोटल कितनी रियासतें होगी? दस रियासतें हो गई। इसकी राजधानी किसे बनाया गया था? उदयपुर को बनाया गया था। राज प्रमुख किसे बनाया गया था? महाराणा भूपाल सिंह को, जो मेवाड़ के शासक थे। उपराज प्रमुख बनाया गया था भीम सिंह, जो कोटा के शासक थे। प्रधानमंत्री बनाया गया था माणिक्य लाल वर्मा को। इन्हें जवाहरलाल नेहरू की सिफारिश पर प्रधानमंत्री बनाया गया था। यानी क्वेश्चन ऐसे आ सकता है, जो संयुक्त राजस्थान था राजस्थान था जिसका प्रधानमंत्री माणिक्यलाल वर्मा को बनाया गया, जिसे मेवाड़ का गांधी कहा जाता है, किसकी सिफारिश पर इन्हें संयुक्त राजस्थान का प्रधानमंत्री बनाया गया था? तो पंडित जवाहरलाल नेहरू की सिफारिश पर। उद्घाटन किसने किया था? पंडित जवाहरलाल नेहरू ने। कहाँ पर? उदयपुर में। राजस्थान के एकीकरण का चौथा चरण है वृहत राजस्थान, जिसका गठन कब हुआ? तीस मार्च 1948 को। राजस्थान दिवस भी इसी दिन मनाया जाता है, तीस मार्च को। राजस्थान दिवस तीस मार्च को। रियासतें, जो संयुक्त राजस्थान था उसमें चार बड़ी रियासतें जो नहीं मिले हुए थी उनको मिला दिया गया, यानी संयुक्त राजस्थान और जयपुर, जोधपुर, जैसलमेर और बीकानेर रियासतों को मिला दिया गया। इसकी ट्रिक है जे जे बी। जे का अर्थ जयपुर, जोधपुर और जैसलमेर और बी का अर्थ बीकानेर, और एक ठिकाना मिला था लावा जो जयपुर में था। तो यानी जो वृहत राजस्थान, इसमें टोटल कितनी रियासतें हो गई? दस संयुक्त राजस्थान की रियासतें और चार नई रियासतें, टोटल चौदह रियासतें और दो ठिकाने हो गए। इसकी राजधानी बनाया गया था जयपुर को।
जयपुर को राजधानी जो है पी सत्यनारायण की कमेटी की सिफारिश पर बनाया गया था। तो क्वेश्चन ऐसे आ सकता है, वृहत राजस्थान की राजधानी जयपुर किस कमेटी की सिफारिश पर बनाई गई थी? तो सत्यनारायण राव समिति की सिफारिश पर। जुलाई उन्नीस सौ छियालीस को लावा ठिकाने को जयपुर में मिलाया गया था। इसका राज प्रमुख बनाया गया था मान सिंह द्वितीय को महाराज प्रमुख बनाया गया था। मेवाड़ के महाराणा भूपाल सिंह को प्रधानमंत्री बनाया गया था जयपुर के हीरालाल शास्त्री को। और उद्घाटन किसने किया था वृहत राजस्थान का? तो सरदार पटेल ने। कहाँ पर किया था? सिटी पैलेस जयपुर में। नोट, राजधानी के मुद्दे की समस्या को हल करने के लिए बी आर पटेल की अध्यक्षता में कमेटी का गठन किया गया था। विभाग जो वृहत राजस्थान में कृषि और विभाग जो है वो स्थापित किया गया था भरतपुर में। शिक्षा विभाग स्थापित किया गया था बीकानेर में। खनिज विभाग स्थापित किया गया उदयपुर में। और न्याय विभाग स्थापित किया था जोधपुर में। और वन विभाग स्थापित किया गया था कोटा में। अब बात करते हैं राजस्थान के एकीकरण के पांचवें चरण के बारे में, जो कौन सा है? संयुक्त वृहत राजस्थान। कब गठन हुआ था? पंद्रह मई उन्नीस सौ उनचास को। इसमें क्या किया गया था? जो वृहत राजस्थान था, चौदह रियासतें और दो ठिकाने, उसमें मत्स्य संघ का गठन कर दिया, मिला दिया गया। तो टोटल कितनी रियासतें हो गए संयुक्त वृहत राजस्थान में? चौदह रियासत और दो ठिकाने हो गए वृहत राजस्थान के, और चार रियासत एक ठिकाना हो गया मत्स्य संघ का, यानी टोटल अठारह रियासतें तीन ठिकानों का विलय होकर संयुक्त वृहत राजस्थान का गठन किया गया पंद्रह मई उन्नीस सौ उनचास को। शंकर देवराय कमेटी की सिफारिश पर मत्स्य संघ को पांचवें चरण में वृहत राजस्थान में मिला दिया गया था। इसकी भी राजधानी सब कुछ वृहत राजस्थान के सेम रहेगा, यानी राजधानी जयपुर, राज प्रमुख मान सिंह द्वितीय, उपराज प्रमुख भोपाल सिंह, प्रधानमंत्री हीरालाल शास्त्री, उद्घाटनकर्ता भी सरदार वल्लभ भाई पटेल। यानी जो संयुक्त राजस्थान है वो वृहत राजस्थान के सेम होगा। इसमें जो चेंज होगा रियासत और ठिकानों की संख्या, यानी अठारह रियासतें और तीन ठिकाने हो मिल गए। अब जो विलय से बच्चे हैं वो कौन कौन से? एक तो सिरोही रियासत बची है और एक अजमेर मेरवाड़ा केंद्र शासित प्रदेश बचा है। अब बात करते हैं राजस्थान के एकीकरण के छठे चरण के बारे में, जो है राजस्थान संघ, और जिसका गठन हुआ था संविधान लागू होने के दिन। और संविधान कब लागू हुआ था? छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को। इसमें जो क्या है संयुक्त वृहत राजस्थान था, उसमें सिरोही रियासत का विलय कर दिया गया है, यानी राजस्थान संघ में उन्नीस रियासत और तीन ठिकानों का विलय हो गया, एक अजमेर मेरवाड़ा ही विलय से बचा है। गोकुल भाई भट्ट के प्रयासों से सिरोही का राजस्थान में विलय हुआ था। तो इसमें सबसे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन यह है कि जो सिरोही है वो राजस्थान संघ में किसके प्रयासों से मिला था? तो राजस्थान के गांधी कहे जाने वाले गोकुल भाई भट्ट के प्रयासों से। नोट, सिरोही के आबू व देलवाड़ा शहर को शामिल नहीं किया गया था, यानी जो आबू और देलवाड़ा शहर था उसको छोड़कर बाकी सिरोही जो है वो राजस्थान संघ में मिलाया गया था। उस समय आबू और देलवाड़ा जो है ये गुजरात में मिला दिए गए थे।
इस चरण में संवैधानिक रूप से राजस्थान को मंजूरी मिली थी और राजस्थान जो है वो बी या ख श्रेणी का दर्जा दिया गया था। तो यहाँ पे क्वेश्चन ये होता है कि राजपूताना का नाम बदलकर राजस्थान कब कर दिया गया था? तो संविधान लागू होने के दिन या फिर राजस्थान संघ के छठे चरण के गठन के समय 26 जनवरी 1950 को। और अगला क्वेश्चन यह बनता है कि राजस्थान को किस श्रेणी में रखा गया था? तो बी या फिर ख श्रेणी में रखा गया था। इस चरण में संयुक्त वृहत राजस्थान के सेम रहेगा, यानी मुख्यमंत्री बन जाएगा जो प्रधानमंत्री था हीरालाल शास्त्री। राजधानी जयपुर, राज प्रमुख मान सिंह द्वितीय, उपराज प्रमुख भीम सिंह, महाराज प्रमुख भूपाल सिंह और उद्घाटन किसने किया? सरदार वल्लभ भाई पटेल। यानी वृहत राजस्थान, संयुक्त राजस्थान, संयुक्त वृहत राजस्थान और राजस्थान संघ तीनों सेम रहेंगे। अब बात करते हैं राजस्थान के एकीकरण के सातवें और अंतिम चरण के बारे में, जो कब हुआ था? एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को। इसमें वर्तमान राजस्थान, राजस्थान संघ, आबू देलवाड़ा, अजमेर मेरवाड़ा और सुनेल टप्पा को राजस्थान में मिला दिया गया था और सिरोंचा क्षेत्र को राजस्थान से मध्य प्रदेश में मिला दिया गया था। सिफारिश, राज्य पुनर्गठन आयोग जिसका अध्यक्ष था फैजल अली के सिफारिश पर अजमेर मेरवाड़ा, आबू देलवाड़ा व सुनेल टप्पा को राजस्थान में मिलाया गया था। अब ऐसा पूछ ले कि राज्य पुनर्गठन आयोग का गठन कब किया गया था, तो 22 दिसंबर उन्नीस सौ तिरपन को। राज्य पुनर्गठन आयोग की रिपोर्ट जो है उन्नीस सौ छप्पन में प्रस्तुत की गई थी। नोट, इस आयोग में राजस्थान के एकमात्र सदस्य कौन थे? तो हृदयनाथ किंजरू। क्वेश्चन ऐसे आ सकता है कि जो राज्य पुनर्गठन आयोग था उसका गठन उन्नीस सौ तिरपन में किया गया था, उसमें राजस्थान का एकमात्र सदस्य कौन शामिल था? तो हृदयनाथ किंजरू। मध्य प्रदेश के मंदसौर जिले की मानपुर तहसील का सुनेल टप्पा राजस्थान के कोटा जिले में मिलाया गया और राजस्थान के झालावाड़ जिले से सिरोंचा क्षेत्र मध्य प्रदेश में मिला दिया गया। राजस्थान पूर्ण एकीकरण के समय राजस्थान की राजधानी जयपुर, राजस्थान के राज्यपाल थे गुरमुख निहाल सिंह। अब बात करते हैं जब राजस्थान का एकीकरण हुआ था, शुरुआत 18 मार्च 1948 को मत्स्य संघ के गठन के साथ, तब रियासतों के जो प्रशासक थे वो कौन-कौन थे? पहले बात करते हैं अलवर रियासत, जिसका शासक था तेज सिंह, धौलपुर का शासक था उदयभान सिंह, करौली का शासक था गणेश पाल देव, भरतपुर का शासक था ब्रजेंद्र सिंह, कोटा का शासक था भीम सिंह जिसे पूर्वी राजस्थान का राजप्रमुख बनाया था, बूंदी का शासक था बहादुर सिंह, झालावाड़ का शासक था हरीश चंद्र, बांसवाड़ा का शासक था चंद्रवीर सिंह। तो बांसवाड़ा के शासक चंद्रवीर सिंह ने कहा था कि मैं अपने डेथ वारंट पर हस्ताक्षर कर रहा हूँ। डूंगरपुर का शासक था लक्ष्मण सिंह, जो वांगड़ संघ का गठन करना चाहते थे। जोधपुर के शासक थे हनुमंत सिंह, जिन्होंने वीपी मेनन की खोपड़ी पर बंदूक तानी थी। बीकानेर के शासक थे सादुल सिंह, जैसलमेर के शासक थे रघुनाथ बहादुर, शाहपुरा के शासक थे सुदर्शन देव।
प्रतापगढ़ के शासक थे अंबिका प्रसाद, किशनगढ़ के शासक थे सुमेर सिंह, टोंक के शासक थे नवाब अजीउद्दौला, उदयपुर के शासक थे महाराणा भोपाल सिंह, जयपुर के शासक थे मान सिंह और सिरोही के शासक थे अभय सिंह। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड शेयर ज़रूर करना और वीडियो पूरा देखने के लिए आपका धन्यवाद।